दोस्तों अगर आपके पास एसबीआई का अगर कोई भी क्रेडिट कार्ड है तो आपके लिए एक गुड न्यूज़ है। और गुड न्यूज़ ये है कि अब आप अपने एसबीआई के किसी भी क्रेडिट कार्ड की लिमिट को मैनुअली इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ एसबीआई की तरफ से एक नया अपडेट रिलीज किया है। अब ये अपडेट क्या है और किस तरह से आप अपने एसबीआई के क्रेडिट कार्ड की लिमिट को मैनुअली इंक्रीज कर सकते हैं और कितनी लिमिट इंक्रीज कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अगर आप अपने एसबीआई के क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज करना चाहते हैं तो पहले स्टेप में आपको गूगल प्ले स्टोर में जाके एसबीआई कार्ड की जो एप्लीकेशन है उसके अंदर जो लेटेस्ट वर्जन रिलीज हुआ है एसबीआई की तरफ से, आपको उसके ऊपर अपडेट कर लेना है। मतलब आपकी एप्लीकेशन लेटेस्ट वर्जन के ऊपर होनी चाहिए। एंड सेकंड स्टेप में आपको उसे ओपन करना है। एंड ओपन करने के बाद आपको बॉटम में एक मेनू देखने को मिलेगा। सिंपली आपको मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड then उसके बाद आपको बेनिफिट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको बेनिफिट्स के अंदर एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्रेडिट लिमिट इंक्रीज। कुल मिलाकर आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके क्रेडिट कार्ड की जो ओल्ड लिमिट होगी यानी कि जो करंट लिमिट होगी वो आपको शो की जाएगी। जैसे कि फिलहाल आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मेरे क्रेडिट कार्ड की लिमिट, मेरे पास SBI simply save credit card है तो उसकी जो लिमिट है अभी फिलहाल वो नब्बे हज़ार रुपये है। और फिलहाल मेरे क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज करने का जो ऑफर मुझे मिल रहा है वो तीन लाख रुपए तक का मिल रहा है। मतलब ये है कि मैं तीन लाख रुपए तक की अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट को बढ़ा सकता हूं। अब यहां पर कुछ टर्म एंड कंडीशन है, उनको भी एक बार मैं आपको समझा दूं। तो देखिए यहां पर आपके क्रेडिट कार्ड के ऊपर जितनी लिमिट इंक्रीज करने का ऑफर आपको शो होगा, जरूरी नहीं है कि आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट उतनी ही इंक्रीज होगी। ये टोटली बैंक के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट को कितना इंक्रीज किया जाएगा। यहाँ पर मेरे केस में तीन लाख रुपए मुझे दिखा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि अप टू तीन लाख रुपए तक की मेरे क्रेडिट कार्ड की लिमिट इंक्रीज हो सकती है। अब अप टू का मतलब ये है कि मेरे क्रेडिट कार्ड की लिमिट एक लाख भी हो सकती है, दो लाख भी हो सकती है, डेढ़ लाख भी हो सकती है, मतलब तीन लाख तक कितनी भी हो सकती है। और हो भी सकता है कि मेरे क्रेडिट कार्ड की लिमिट इंक्रीज ना हो, ये टोटली बैंक के ऊपर डिपेंड करेगा। फिलहाल यहाँ बैंक ने नए अपडेट में ये एक नया ऑप्शन दे दिया है जिसके जरिए आप मैनुअली अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं। एंड यहाँ आपको एक स्लाइडर देखने को मिलेगा, आप इस स्लाइडर को स्लाइड करके राइट हैंड साइड की तरफ जितनी अमाउंट आप, जितनी लिमिट आप इंक्रीज करना चाहते हैं आप उतनी लिमिट इंक्रीज कर सकते हैं अपने क्रेडिट कार्ड की। तो फिलहाल तो मैंने तीन लाख पूरी की पूरी सेलेक्ट कर ली है। एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में प्रोसीड पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको उस ओटीपी को एंटर करना है एंड then submit करने के बाद आपकी जो रिक्वेस्ट है वो एक तरीके से सबमिट हो जाएगी। लेकिन अब आपको नेक्स्ट स्टेप में प्रोसीड का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सिंपली आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कुल मिला के यहाँ से अब आपको अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना है। कुल मिला के आपके बैंक अकाउंट के स्टेटमेंट को चेक किया जाएगा कि आपका जो लेन देन है वो कैसा है और उसी के बेस पर आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज किया जाएगा। अब आपके सामने जितने भी बैंक हैं उन सभी की लिस्ट आपको शो हो जाएगी। सिंपली आपको उस बैंक को सेलेक्ट करना है जिस बैंक में आपका अकाउंट है। मान लेते हैं कि अगर आपके पास तीन अलग-अलग बैंक अकाउंट के अंदर अलग-अलग अकाउंट है तो आपको उस बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करना है जिसमें आपका लेन देन सबसे ज़्यादा बढ़िया हो, जिससे कि आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट इंक्रीज हो सके, जिसके चांस ज़्यादा से ज़्यादा बन सकें। तो फिलहाल यहाँ से बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करने के बाद आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद फिर से आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी एंटर करने के बाद अब आपको नेक्स्ट पेज पर आपका जो बैंक अकाउंट है उसके लास्ट फोर डिजिट आपको शो किए जाएंगे। सिंपली आपको अपने बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करना है और लिंक माई अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। डोंट वरी, ये बैंक का ऑफिशियल वर्क है, यहाँ आपके साथ किसी तरह का कोई स्कैम होने के चांस नहीं है। तो आप बेधड़क हो गए, आप बिना किसी टेंशन के इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपके पास फिर से एक ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी एंटर करके वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है एंड then उसके बाद आपको फिर से प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इतने स्टेप फॉलो करने के बाद आपकी जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट कर दी जाएगी। अब देखिए किसी किसी का तो काम यहीं पर खत्म हो जाएगा, लेकिन किसी किसी से और एडिशनल इंफॉर्मेशन बैंक की तरफ से मांगी जाएगी। जैसे कि फिलहाल मेरे केस में यहाँ पर मुझसे कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है, तो सिंपली आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे जिससे कि बैंक आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज कर सके। तो यहाँ डॉक्यूमेंट के अंदर आपसे आईटीआर और तीन मंथ का बैंक स्टेटमेंट मांगा जाएगा, या फिर अगर आप एक सैलरी पर्सन हैं तो आपको सैलरी स्लिप देनी है लेटेस्ट दो मंथ की और तीन मंथ का बैंक स्टेटमेंट देना है। आपके पास जो भी हो इनमें से आप उनको क्लिक कीजिए और उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड कर दीजिए। और डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद सिंपली आपको सबमिट पे क्लिक करना है एंड then उसके बाद आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और ईमेल के जरिए कुछ ही दिन के अंदर आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा कि आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट इंक्रीज हुई या नहीं हुई, अगर हुई तो फिर कितनी हुई, या फिर आप मैनुअली चेक कर सकते हैं एसबीआई कार्ड की एप्लीकेशन में आके कि आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट इंक्रीज हुई या नहीं। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि मैक्सिमम आपके क्रेडिट कार्ड के ऊपर कितनी लिमिट इंक्रीज करने का ऑफर शो कर रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा।